देख रहे हो आप ये कितना फैलाते हैं यार, ये कितना, ये कायू कितना सामान फैलाती है। हाँ देखो, मैंने इसे पढ़ाई कराई थी, मैंने इसको बोला कि चीज़ें ना बुक्स वगैरह तो यार अपने बैग में रख दिया करो, तो बोलती हाँ मैंने अपना ना जो काम भी है वो सारा फिनिश कर दिया है और सारा सामान ड्रेसिंग पे फैला के चली गई। देखो, और ये टीवी चला रही थी, चार्जर, लैपटॉप का चार्जर, देखो ये सारा डाल के चली गई। यहाँ पे सारा फैला हुआ पड़ा है। अभी मेरे को ये वापस से सारा चीज़ें रखनी है। देखो इधर ये फैला, और देखो चार्जर को यहाँ पे ये डाल के चली गई है नीचे। और इधर देख रहे हो आप, ये बेड पे, बेड पे सामान फैला हुआ पड़ा है सारे में। अभी मेरे को ये सारा साफ करना है, लेकिन मैं अभी थोड़ी देर बाद करूँगी।
देखा आपने कितना सामान फैलाते हैं, देखो ये सारा फैला पड़ा है। मेरे को अभी सारा वापस से ठीक करना पड़ेगा ये, क्योंकि मैंने इसे अभी पढ़ाई करवाई थी, तो बस वही इसने बुक्स वगैरह मैं चाय बनाने के लिए चली गई और सारा सामान यहाँ पे डाल दिया है ये, है ना। और देखो ये दीवार का देखो क्या हो रहा है ये वापस से, है ना। हम्म और मैंने अभी चाय बना के लाई हूँ, सोच रही हूँ कि चाय पी लूँ पहले, उसके बाद करूँगी, करना तो है ही यार। ये कौन कौन करता है इस तरीके से, मेरे को बताना ज़रूर। मैं डेली ये हटाती हूँ यहाँ से, ये कपड़े की गेट पे हैंग मत किया करो, बट शायद ही एक दो दिन ऐसा जाता होगा जिस दिन यहाँ पे कपड़े ना होते हों, डेली हैंग कर देते हों, मेरे को बड़े गंदे लगते हैं। और आपको एक चीज़ दिखाऊं, इस पे लिखा हुआ है आ, तैयारी जीत की। हम्म तैयारी जीत की। आ, ये बॉर्नवीटा के साथ मैं कप आया था तो मैं बाहर रखा हुआ था ना, तो उसी में मैं चाय लेकर के आ गई। तो मैं बस अभी चाय पी रही हूँ, आप सभी भी आ जाओ मेरे साथ चाय पी लो, आप भी आ, कंपनी दे दो मेरे को, <laughs> मैं अकेले बैठ के चाय पी रही हूँ। चलो कोई नहीं, मैं ना थोड़ी देर मिलती हूँ चाय पी के आपसे, फिर मैं आपसे मिलती हूँ, है ना। वैसे मौसम बहुत अच्छा हो रहा है ना आज बाहर का, आ, शायद बारिश वगैरह हुई है। आ, मैं बाहर नहीं गई हूँ अभी, लेकिन ठंडी ठंडी हवा लग रही थी। मैं अभी किचन में गई थी तो शायद ऐसा लग रहा है जैसे बारिश हुई हो। तो मैं चाय पी के फिर आपसे मिलती हूँ, वरना बोलोगे कितना बात करती है। हाँ,
और यहाँ पे मेरा शुरू हो गया था शाम का काम, और I think ये पाँच या साढ़े चार के समथिंग टाइम हो रखा था, जो कि मैं सारा काम फिनिश करके, सारा काम इन द सेंस कि जो भी कायू की रीडिंग वगैरह होती है, स्कूल की स्टडी होती है, वो सारा फिनिश करा के फिर मैं उसको दूध वगैरह देने के बाद में फिर ये जो रूम है ना गंदा हो जाता है, आ, क्योंकि सारे दिन कायू इसमें कुछ ना कुछ खेलती रहती है और कुछ ना कुछ सामान फैलाती रहती है, तो बस वही साफ़ कर रही थी यहाँ पे। और ये देखो कायू की बुक्स कितनी सारी फैली पड़ी हैं यहाँ पे, सारी फैला के डाल दी हैं। इसने बैग भी बाहर निकाल के डाल दिया था, तो बस मैं यही कर रही थी। देखो रूम को ना दो बार तो करना हो ही जाता है।
सुबह तो होता ही है मोस्टली सभी को, लेकिन मेरे को ना शाम को भी करना पड़ता है क्योंकि दोपहर में हम लेटते हैं और कायू सामान फैलाती है इधर उधर तो हो ही जाता है। मोस्टली सभी के यहाँ पे दो तीन बार, और बच्चे अभी तो कायू एक ही है, जब जिसके घर में बच्चे दो तीन होते हैं तो पता नहीं कितनी बार रूम साफ़ करना पड़ता है उन लोगों को। मेरे को पता है क्योंकि मेरी जो सिस्टर है उसके पास दो बच्चे हैं, तो पता नहीं कितनी बार फैलाते हैं, कितनी बार साफ़ करते हैं। और कई बार तो ना इरिटेशन होती है कि अभी तुम कर लो, इकट्ठा कर लो, एक बार शांति से कर लेंगे तो सही रहेगा, क्योंकि फैलाना तो वापस से तुम लोगों को है ही। तो बस मैं यही कर रही थी यहाँ पे। आ, जो चादर वगैरह थी वो साइड में निकाल के रख दी थी, जो एक्स्ट्रा पिलो वगैरह थे वो भी रख दी थे मैंने कवर्ड में, जो सिर्फ बेड पे सामान रहता है, यानी कि जो दो पिलो रहते हैं बस वही छोड़े थे मैंने, बाकी सारा सामान मैंने हटा के रख दिया था। और हाँ, आप लोग ये मत बोलना कि बेडशीट को झाड़ के नहीं कर रही है, सारा हटा के नहीं कर रही है, शाम का टाइम है तो बस कुछ था नहीं बेडशीट के ऊपर, बस ऐसे ही आ, मैं ठीक कर रही थी इसे, आ, क्योंकि ठीक से नहीं बिछ पा रही थी ये, तो उसी को ठीक कर रही थी मैं कि इसे जमा दूँ, ये इधर इधर इसमें वो जो पड़ रही थी सिलवटें जो पड़ रही थी उन्हीं को ठीक कर रही थी बस मैं यहाँ पे। तो देखो सॉक्स कहाँ पे डाल के गए हैं।
देखो अभी सही लग रहा है ना, साफ हो गई ये। मैंने एकदम से बेड जो है सारा सही से बना दिया है, जो कि एकदम साफ हो गया है। जो भी सारा सामान पड़ा हुआ था वो भी मैंने हटा दिया है यहाँ से, और उधर वो वहाँ पे बैग वगैरह पड़े हुए थे वो हटा दिए हैं। और देखो ये भी सारा क्लीन कर दिया है मैंने यहाँ से, और अब एकदम से रूम पूरा साफ हो गया। देखो जब रूम में ना जरा सा भी सामान फैला पड़ा हुआ होता है तो इतना ज़्यादा गंदा लगता है कि बहुत ज़्यादा। और अभी ये जो यहाँ पे कपड़े हैंग हो रहे हैं ना, ये पहने हुए कपड़े हैं तो इन्हें मैं अभी रख नहीं सकती फोल्ड करके, इन्हें कल वॉश करके फिर आयरन करके फिर मैंने यहाँ से हटा दूंगी। और एक दो दिन तक की यहाँ से हटेंगे कपड़े, क्योंकि फिर बाद में हैंग कर ही देते हैं, यहाँ पे नहीं मानता है कोई भी। और मैंने अभी चाय पी थी तो कप यहाँ पे रखा हुआ है जो कि मैं यहाँ से अभी हटा दूंगी, इसे भी लेके जा रही हूँ बाहर। और यहाँ पे कुछ नहीं है, यहाँ पे ये एक नोट्स रखा हुआ है जिसमें कि आ, किसी भी सामान की, जैसे कई बार होता है मेरे को आ, कि सामान लिखना होता है तो मैं अपने पास रख लेती हूँ कि याद आ जाता है तो मैं लिख लेती हूँ। और यहाँ पे एक बॉक्स रखा हुआ है जिसमें पेन वगैरह होते हैं, कई के पेंसिल्स वगैरह होती हैं, कलर्स वगैरह होते हैं, क्योंकि वो बार बार लेती है तो फिर सारा बैग फैला देती है, इसलिए मैं इसे बाहर ही रखती हूँ। और ये एसी रिमोट रखा हुआ है यहाँ पे, बस साफ हो गया, कुछ भी नहीं है। और उधर की साइड जो आप देख रहे हो ना, वो जो बकेट रखी हुई है छोटी सी, उसमें ना दवाइयाँ वगैरह रहती हैं आकाश की, तो मैं वहीं पे रख देती हूँ ताकि ये बार बार मेरे से मांगे ना, मांगते रहते हैं मांगते रहते हैं कि ये दवा कहाँ है, वो दवा कहाँ है, तो इसलिए जितनी भी इनकी दवा होती है मैं उसी बकेट में रख देती हूँ। बकेट इन्हीं इन्हीं के साइड में रख देती हूँ, इधर की साइड आकाश होता है तो इनकी साइड में ये बकेट रखी हुई है जिसमें सारे आई ड्रॉप वगैरह हैं, जो भी दवा मतलब ये लेते हैं आ, सारी दवाइयाँ मैंने इसमें डाल के रखी हुई हैं और हेडफोन भी इन्होंने उसी में डाल दिया है क्योंकि जब ये रात को लेटते हैं तो हेडफोन लगा के कुछ भी देखते हैं तो हेडफोन भी उसी में रखा रहता है क्योंकि फिर मांगते रहते हैं कि रख, पहले तो खुद रख के भूल जाएंगे, फिर मेरे से मांगते हैं कहाँ है। और मैं भी इतनी हूँ कि मैं भी रख के भूल जाती हूँ सामान, इसीलिए कोशिश करती हूँ कि जितना भी सामान है ना अपनी जगह पे ही रखा रहे ताकि मैं भूलूँ ना, अगर इधर उधर उठा के रख दूँ। सुबह ना, सुबह इन्होंने अपना शुगर चेक किया था, तो अभी तक ये मशीन जो है ये भी बाहर ही रखी हुई है, इसे अभी अंदर उठा के रखूँगी वरना कायू अपना हाथ वाथ काट लेगी इससे। और ये शुगर मशीन ना अभी इन्होंने ऑनलाइन मंगवाई थी और बहुत सही है, अपना घर पे चेक कर सकते हैं बार बार डॉक्टर के पास जाने से। तो अभी ये सही है और ये बहुत ज़्यादा कॉस्टली नहीं आती है। आ, ये ग्लूको वन करके कुछ है, ब्लड ब्लड ग्लूकोज ग्लूको वन करके कुछ है, डॉक्टर मोरेपेन करके है ये। तो ये बहुत ज़्यादा कॉस्टली नहीं है, I think छः सौ या सात सौ के समथिंग है, मेरे को पक्का नहीं पता क्योंकि आकाश ने मंगवाई थी ये। I think छः सौ या साढ़े छः सौ के समथिंग ही कुछ है। तो ये बहुत सही है, अगर प्रॉब्लम होता है किसी को, शुगर की प्रॉब्लम है तो आप इसे मंगवा सकते हैं। और ये अमेज़न से मंगवाई थी, आ, मैं देख के इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगी। और हाँ, ये कोई पेड प्रमोशन नहीं है, ये मंगवाई थी, यूज़फुल है हमारे लिए, आ, तो मैं आपको बता रही हूँ, ऐसा नहीं है कि ये पेड प्रमोशन है, मैं प्रमोट कर रही हूँ उसको। तो चलिए थोड़ी देर में मिलती हूँ।
और यहाँ पे हो गई थी हमारे डिनर की तैयारी हो रही थी यहाँ पे, तो मैं बस वही कर रही थी सब्ज़ी वगैरह बनाना। और ये टाइम हो रहा था I think आठ बज रहे थे, तो मैं बस यही बनाने के लिए लगी थी। वैसे सब्ज़ी ऑलरेडी बन गई थी, बट आकाश को गोभी आलू की सब्ज़ी खानी थी, तो बस थोड़ी सी वही बना रही थी मैं। तो एक साइड में तो मैं सब्ज़ी बना रही हूँ और दूसरी साइड में ये देख रहे हो आप, आ, ये घी था, तो ये घी गर्म नहीं कर पाई थी इसे मैं, तो उसी को गर्म कर रही थी। पूरा दिन ये फ्रिज में रखा रहा। पता है मैं घी को गर्म कैसे करती हूँ? जब भी हम मक्खन निकालते हैं ना, तो मैं उस मक्खन को तुरंत निकाल के और उसमें जो मट्ठा या पानी सा जो बचता है ना उसे तो निकाल ही देती हूँ। उसके बाद में जो मक्खन बचता है ना उसे थोड़ा सा गर्म करती हूँ, मतलब इतना कि वो मेल्ट हो जाए, कुछ कुछ मेल्ट हो जाए, कुछ कुछ ऐसे ही रह जाए, इस तरीके से मेल्ट करके और फिर वो ठंडा हो जाता है ना, उसके बाद मैं उसे फ्रिज में रख देती हूँ। फ्रिज में रखने के बाद मैं दूसरे दिन फिर उसे निकालती हूँ मैं, और उसमें एक होल कर लेती हूँ बीच में या फिर साइड में, जिस भी बर्तन में आपके है, तो उसके बीच में थोड़ा सा मक्खन या घी जो भी बोलो आप उसे, थोड़ा सा चाकू से निकाल लें या फिर फिंगर की हेल्प से आप निकाल दें उसे। तो फिर पता है क्या होता है, उसमें जितना भी पानी या मट्ठा सा जो होता है ना वो सारा निकल जाता है और घी जो है वो बहुत जल्दी गर्म हो जाता है, यानी कि इतना ज़्यादा जलाने की उसे ज़रूरत नहीं पड़ती। अगर हम ऐसे नहीं करते हैं ना तो हमें उसे बहुत ज़्यादा देर जलाने की ज़रूरत पड़ती है, जिससे कि बर्तन भी सारा गंदा हो जाता है। अब मैं ऐसे करूँगी ना तो ये बहुत जल्दी से गर्म हो जाएगा और इसमें कुछ भी नहीं बचेगा और नीचे जलता भी नहीं है ये। और मैं यहाँ पे ये ना घी जो है वो जैसे रोटियों पे घी लगाने के लिए जो चाहिए होता है उसमें मैं अलग निकाल के रख लेती हूँ और ज़्यादा घी जो होता है उसे दूसरे बड़े डब्बे में रखती हूँ। तो बस वही निकाल के रख लिया था। और एक साइड में सब्ज़ी बन रही है यहाँ पे, अभी बन नहीं पाई थी, घी गर्म हो गया था तो बस मैं फिर मैंने सोचा चलो अभी खाना बना के रख लेती हूँ जब तक सब्ज़ी बन रही है, क्योंकि गर्मी इतनी ज़्यादा हो रखी थी कि क्या बताऊँ, बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही थी। तो फिर ऐसे एक एक आकाश भी बोल रहे थे कि चलो बना ही दो, मैं बाद में खाऊंगा थोड़ी देर में। तो मेरा बस यही था कि चलो बना देती हूँ मैं यहाँ पे। और हाँ गाइज़, कुछ लोग कमेंट करेंगे मेरे को कि आप स्लैब पे क्यों आ, क्या कहते हैं रोटी को बना रहे हो, आप चकला क्यों नहीं लेते हो। तो गाइज़ मैं ना इसे डेली साफ़ करती हूँ साबुन से या फिर सर्फ से, डेली साफ़ करती हूँ। और जब खाना बनाती हूँ उससे पहले भी मैं तुरंत साफ़ करती हूँ इसे। तो इसलिए मेरे को थोड़ा सा ना आलस आता है चकला से, वो खट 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 करता है जब भी हम स्लैब पे उसे रखते हैं, या फिर नीचे कपड़ा भी डालो तो भी डबल डबल हो जाता है, नीचे भी ये जो पलोथन है वो नीचे भी गिरता है, चकला भी, बेलन भी, सारी चीज़ें हो जाती हैं। तो मुझे थोड़ा सा आलस आता है तो मैं डायरेक्ट ऐसे ही कर लेती हूँ। और गोल रोटियाँ मैं बना लेती हूँ, ऐसा नहीं है कि चकला नहीं होगा तो मैं गोल रोटियाँ नहीं बना पाऊँगी, तो मैं बना लेती हूँ, इसीलिए फिर मैं इस तरीके से बना लेती हूँ यहाँ पे। यहाँ पे ऑलमोस्ट सारी रोटियाँ बन गई थी और सब्ज़ी भी ऑलमोस्ट बन ही चुकी थी। तो मैं पता है क्या करती हूँ, कुछ लोग जैसे होते हैं कि अभी वापस से खाना बनाना है या फिर पहले खाना खा के फिर स्लैब साफ़ करते हैं, बट मेरी ये एक आदत बिल्कुल भी नहीं है। मेरे को चाहे ऐसा भी होता है ना कि कई बार सब लोग अलग अलग टाइम से खाना खाते हैं, तो मेरे को जैसे कभी किसी ने खाना खाई, उन्हें खाना मांगा तो मैं उसके लिए एक रोटी बनाऊंगी और जितनी देर में वो तवे पे दूसरी साइड से पकती है ना रोटी, इतनी देर में मैं स्लैब को साफ़ करती हूँ, क्योंकि मेरे को ऐसा बिल्कुल भी नहीं लगता कि अभी मैं पहले खाना खिला दूँ उसके बाद में साफ़ करूँगी, क्योंकि वापस से तो बनाना ही है। पता नहीं क्यों मेरी आदत है, ये शुरू से आदत है कि मेरे को पता होता है कि अभी वापस से दस मिनट में खाना बनाना है मेरे को, तो नहीं साफ़ करूँ, लेकिन नहीं, मैं तो करती हूँ, तुरंत से साफ़ कर कर देती हूँ उसे। मेरे को अच्छा नहीं लगता, ऐसा लगता है यार किचन फैला पड़ा है सारा, कोई आ गया तो अच्छा नहीं लग रहा है, चींटियाँ हो जाएंगी, तो मेरे को ऐसी आदत है कि मैं तुरंत से करती हूँ। तो यहाँ पे बस सारा काम हो गया था किचन का, किचन का इन द सेंस कि खाना बन गया था और बाकी के जो बर्तन थे थोड़े से, तो अभी मैंने आकाश से पूछा था खाना खाने के लिए, तो वो बोल रहे हैं कि अभी नहीं खाना है, उन्हें थोड़ी देर में खाएंगे। तो मैंने कहा जो भी बर्तन है थोड़े बहुत उन्हें जब तक जमा देती हूँ और साफ़ करने के लिए हैं उन्हें साफ़ कर दूँ, क्योंकि बाद में खाने के बर्तन तो होने ही हैं। तो चलो कोई नहीं, जो भी बर्तन थे थोड़े से उन्हीं को साफ़ कर दूँ, जो बाद में थोड़े से बचेंगे वो जल्दी काम हो जाएगा और मैं जल्दी फ्री हो जाऊँगी, क्योंकि शाम का टाइम है और गर्मी इतनी ज़्यादा हो रही है, टाइम शाम का हो या सुबह का हो, अगर आप यूपी से हैं तो आपको पता होगा कि गर्मी इधर बहुत ज़्यादा हो रखी है। मतलब बारिश हो जाती है, बारिश होने के बाद में थोड़ी देर मौसम सही रहता है, फिर उसके बाद में फिर वापस से गर्मी हो जाती है और ना उमस टाइप हो रही है बहुत ज़्यादा, पसीने पसीने से रहते हैं, उमस सी रहती है, हवा नहीं चलती बिल्कुल भी, तो उसकी वजह से। लेकिन मैंने किचन में फ़ैन चला रखा था, क्योंकि जब मैं गैस चलाती हूँ ना, खाना पकाती हूँ या फिर सब्ज़ी वगैरह बनती है, मतलब जब गैस चलती है ना तो उस टाइम मैं फ़ैन नहीं चलाती, क्योंकि फिर गैस ना सही से चलती नहीं है, बुझती है गैस। या फिर मैं इंडक्शन पे काम करती हूँ तो फिर मैं गैस चला ले, वो सॉरी फ़ैन चला लेती हूँ, लेकिन जब गैस पे काम करती हूँ तो फिर मैं फ़ैन नहीं चलाती। तो अभी गैस पे कोई काम हो नहीं रहा था तो मैंने फ़ैन चला रखा था, तो इतनी ज़्यादा गर्मी तो नहीं लग रही थी। और यहाँ पे मोस्टली सारा काम जो है किचन का वो हो गया है मेरा। और ये जो स्लैब थी ये भी साफ़ कर दी मैंने, बर्तन वगैरह धुल गए सारे। और अभी आप बोलोगे कि अभी दुपट्टा था नहीं, अभी ये दुपट्टा क्यों ले लिया सर पे और दुपट्टा डाल के क्यों कर रही है, तो मैं बता दूं यहाँ पे कि कोई आ गया था तो इसलिए फिर मैंने सर पे दुपट्टा ले लिया था। और जब मेरे सर पे दुपट्टा नहीं होता इसका मतलब ये होता है कि मेरे आसपास कोई भी नहीं होता और मैं अकेले काम कर रही होती हूँ। हमारे यहाँ पे दुपट्टा सर पे लिया जाता है मोस्टली। और ये देखो घी पूरा गर्म हो गया था। और ये पता है पीला पीला क्यों हो रहा है? आ, वैसे भैंस के दूध का जो होता है ना वो एकदम वाइट होता है, ये गाय का था, इसलिए ये ऐसा हो रहा था।
ये कायू एक टेबल नहीं दी जा रही तुमसे। क्या है ये?
ये रानी होती है। काकू भैया ने निकाल के दी थी। तीन तीन एक पर्पल एक दो दो है। देखो एक पर्पल है और एक सेम है, ऑरेंज एंड वाइट।
चलो आ जाओ पढ़ लो, ये काम है तुम्हारा, इसे करो। लो पेंसिल
ओके।
करो जल्दी चलो। इन्हें रख दो साइड में, इनसे बाद में खेलना, पहले पढ़ाई करो।